हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे क्यूके स्टडी चैनल पर, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान में आयोजित हुई कृषि agriculture supervisor परीक्षा के पेपर के क्वेश्चन सोल्व के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और आप इस चैनल पर पशु परिचर भर्ती की संपूर्ण तैयारी बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, बात करते हैं आज के हमारी जो एग्जाम लगी है कृषि सुपरवाइजर परीक्षा की, उसके पहले बात करने वाले हैं जीके के क्वेश्चंस के और उसके बाद में बात करेंगे संपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में। तो हमारा जो जीके का इसमें फर्स्ट क्वेश्चन आया है वह क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। तो इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन ए, जो जम्भेश्वर जी हैं वह विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के किस क्षेत्र में सुंदर क्रांति जोशी पुरस्कार दिया जाता है? राजस्थान का वह कौन सा क्षेत्र है जिसमें सुंदर क्रांति जोशी पुरस्कार दिया जाता है? तो इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन बी, महिला क्रिकेट के अंदर सुंदर क्रांति जोशी पुरस्कार दिया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किसने राजस्थानी भाषा में साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2023 में जो प्राप्त किया था उसके बारे में हमें बताना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे ऑप्शन है option A Kiran Gaurav, option B Niranjan Hansda, option C है चंद्रवांश ख्याल, ऑप्शन डी है देवीलाल महिमा। और इस बार हमारी जो ऑप्शन ई है वह अनुत्तरित प्रश्न है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन का सही जवाब नहीं आ रहा है तो आपको ऑप्शन फाइव बढ़ना था। तो हमारे फाइव नंबर के क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन डी देवीलाल माहिया, जिसको 2023 में अकादमी पुरस्कार भारत भाषा साहित्य भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसमें सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ मिलान करना है। तो हमारे ऑप्शंस हैं घग्गर नदी, लवण जल नदी, चंबल नदी, वांगड़ की गंगा, माही नदी, कामधेनु नदी और ऑप्शन डी है लूणी नदी जो है मर्त्य नदी। तो मैं आपको बता दूं नाइन नंबर क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन बी जो है ए, ए के अंदर आएगा घग्गर नदी जो कि मर्त नदी है के नाम से जानी जाती है। और जो ऑप्शन बी है चंबल नदी जिसे कामधेनु नदी भी कहा जाता है। ऑप्शन सी है माही नदी जिसे वांगड़ की गंगा कहा जाता है और जो लूणी नदी है उसको लवण जल नदी बोला जाता है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किससे भारत के टाइगर मैन के नाम से जाना जाता है? तो हमारे ऑप्शन है option A Gokul Bhai Bhatt, option B Kishan Lal Saini, option C है कैलाश सांखला, ऑप्शन डी है Janaki Pal, sorry Janaki Lal. Question number दस में सही आंसर है ऑप्शन सी कैलाश सांखला को भारत में टाइगर मैन के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, किसने जैसलमेर में पांच पटवा हवेली बनाई थी? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का सही आंसर है ऑप्शन डी गुमान गुमान चंद ने जैसलमेर में पांच पटवा हवेली बनाई थी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, केसरी सिंह बारहठ का जन्म किस स्थान पर हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में सही आंसर है ऑप्शन सी शाहपुरा। शाहपुरा के अंदर केसरी सिंह बारहठ का जन्म हुआ था। स्टूडेंट, आप अपने राजस्थान जो जीके के क्वेश्चन है उनको काफ़ी अच्छे से मिलान कर लीजिए ताकि आपकी जो नंबर है उनको काउंट करने में आपको आसानी रहे। और मैं आशा करता हूँ कि आपने इन क्वेश्चंस को बहुत ही शानदार तरीके से अटेंड किया होगा। अब की बार जो राजस्थान जीके के क्वेश्चंस आए थे वो इतने डिफ़िकल्ट नहीं आए थे, नॉर्मल क्वेश्चन लिए गए हैं राजस्थान जीके के। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है सूची ए जिसमें बांध दे रखे हैं और सूची बी जिसमें नदियां दे रखी है। तो सूची ए में बिसलपुर है, सामने चंबल, बी है अरवार, सामने कोठारी, सी है जवाहर सागर, सामने बनास, डी है मेजा, सामने खारी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में सही आंसर है ऑप्शन बी, जहां पर जो बिसलपुर है वह बनास नदी पर बांध बना हुआ है और जो अरवार है वह खारी नदी पर बना हुआ है और जो जवाहर सागर बांध है वह कोठारी नदी पर बना हुआ और जो मेजा बांध है वह चंबल नदी के ऊपर बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, सूची ए के साथ सूची सेकंड का मिलान कीजिए। सूची ए में जो राजस्थान के मंदिर है और सूची सेकंड में किस राजवंश द्वारा बनाए गए हैं। जो अचलगढ़ है उसके सामने है मेवाड़, दिलवाड़ा है जो गुर्जर प्रतिहार द्वारा और एकलिंग जी के सामने है परमार और महावीर जैन मंदिर जो ओशियान है वो इसके सामने है चालुक्य। तो मैं आपको बता दूं थर्टी टू में सही आंसर है ऑप्शन सी, जिसमें ए जो अचलगढ़ है वह चालुक्य द्वारा बनाया गया है और जो ऑप्शन बी में है दिलवाड़ा वो परमार द्वारा बनाया गया है और जो सी है एकलिंग जी उसके मेवाड़ द्वारा बनाया गया है और जो डी है महावीर जैन मंदिर ये गुर्जर प्रतिहार द्वारा बनाया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, जैसलमेर का गुंडा राज पुस्तक लेखक कौन है? जो जैसलमेर के गुंडा राज पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में सही आंसर है ऑप्शन डी सागरमल गोपा द्वारा जैसलमेर का गुंडा राज पुस्तक लिखी गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना महाराणा कुंभा द्वारा रचित नहीं है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए सुधा प्रबंध जो भी महाराणा कुंभा द्वारा रचित है, ऑप्शन बी है संगीत रत्नाकर जो भी महाराणा कुंभा द्वारा रचित है, ऑप्शन सी है संगीत राज जो भी महाराणा कुंभा द्वारा रचित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का सही आंसर होने वाला है ऑप्शन डी संगीत सार जो कि महाराणा कुंभा द्वारा रचित नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है, निम्न में से कौन सा राजस्थान में पशुपालन का सबसे प्राचीन प्रमाण प्रस्तुत करता है? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री में सही आंसर है ऑप्शन ए बागोर। बागोर जो कि राजस्थान में पशुपालन का सबसे प्राचीन प्रमाण प्रस्तुत करता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है, हॉल ऑफ हीरो जोधपुर की किस भाग में स्थित है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन बी मंडोर। मंडोर बाग के अंदर हॉल ऑफ हीरोज स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा संगीत के जयपुर घराने से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट में सही आंसर है ऑप्शन डी मल्लिकार्जुन मसूर जो कि जयपुर घराने से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में सही आंसर है ऑप्शन सी नवलखा झील, जो कि बीकानेर के अंदर नहीं है। मैं आपको बता दूं ये नवलखा झील जो कि बूंदी के अंदर पड़ती है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का सही आंसर होगा ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, निम्नलिखित में से क्या अंबिका दत्त व्यास द्वारा लिखित नहीं है? क्वेश्चन नंबर सेवेंटी में सही आंसर है ऑप्शन डी विजयपाल रासो, जो कि अंबिका दत्त व्यास द्वारा लिखित नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र धनिये का व्यापक स्तर पर उत्पादन करता है? सेवेंटी एट क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन ए बीकानेर, बीकानेर जो कि धनिये का व्यापक स्तर पर उत्पादन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नाइन, उदयपुर की लड़ाई युद्ध कब हुई? तो हमारे ऑप्शंस हैं सोलह सौ सत्तर, ऑप्शन बी पंद्रह सौ अस्सी, ऑप्शन सी सोलह सौ अस्सी, ऑप्शन डी है सत्रह सौ साठ। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन में सही आंसर है ऑप्शन सी सोलह सौ अस्सी के अंदर उदयपुर की लड़ाई या युद्ध हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एटी है, भारत में दो हज़ार बीस इक्कीस में प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता कितनी मिली थी? तो क्वेश्चन नंबर एटी में सही आंसर है ऑप्शन डी चार सौ चौवालीस मिली थी दूध की उपलब्धता दो हज़ार बीस इक्कीस में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एटी वन है, राजस्थान में प्रथम वन नीति की घोषणा कब हुई? तो हमारे जो एटी वन क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन बी दो हज़ार दस के अंदर भारत में प्रथम वन नीति की घोषणा हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एटी नाइन है, राजस्थान का कौन सा शहर मेहंदी नगरी कहलाता है? एटी नाइन क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी सोजत, जो कि राजस्थान का मेहंदी नगरी शहर, शहर कहलाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन है, राजस्थान के किस स्थान पर अनार का उत्कृष्टता केंद्र स्थित है? क्वेश्चन नंबर नाइन्टी सेवन में सही आंसर है ऑप्शन सी डिडोल बस्सी के अंदर अनार का उत्कृष्टता केंद्र स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट, सूची फर्स्ट के साथ सूची सेकंड का मिलान कीजिए। हमारी जो सूची है उसके अंदर है जालोर का किला जैसल बाटी, सोजत का किला वीर नारायण, सिवाना दुर्ग निम्बा और सोनार किला है नागा भट्ट। तो मैं आपको बता दूं नाइन्टी एट क्वेश्चन में सही आंसर है ऑप्शन डी, जिसमें दे रखा है जो जालोर का किला है यह है नागा भट्ट द्वारा बनाया गया है और जो सोजत का किला है यह निम्बा द्वारा बनाया गया है और जो सिवाना दुर्ग है वह वीर नारायण द्वारा बनाया गया है और जो सोनार किला है वह जैसल भाटी के द्वारा बनाया गया है। तो स्टूडेंट ये थे आपके आज चार February को हुई agriculture supervisor किला के पेपर के जीके क्वेश्चंस। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इस चैनल पर आपको पशु परिचर, की तैयारी बिल्कुल निःशुल्क करवाई जा रही है। इसमें हम आपके पार्ट ए और पार्ट बी दोनों की तैयारी, संपूर्ण तैयारी चैनल पर बिल्कुल फ्री करवाएंगे। तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। स्टूडेंट वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। और आप अपनी तैयारी का आकलन भी करना चाहे तो क्योंकि स्टडी चैनल के माध्यम से काफ़ी शानदार तरीके से आप अपनी तैयारी का आकलन कर सकते हैं।